तो हेलो गाइस, मेरा नाम है दीप और आज मैं इस वीडियो में बहुत सारे यूट्यूब कम्युनिटी के न्यूज़ लेकर आ चुका हूं। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलना। तो हमारा जो सबसे पहला न्यूज़ आता है वो होता है Carryminati के बारे में। जी हाँ दोस्तों, बेसिकली आपको पता होगा Carryminati ने एक rajat dalal को रोस्ट किया था, जहां पर rajat dalal ने एक वीडियो बनाकर कैरी को बोला था कि तू मेरा वीडियो को डिलीट कर दे। तो, तो Carryminati अपने चैनल पर लाइव आए थे, तो Carryminati ने अपने चैनल पर क्या कहा है rajat dalal के बारे में, चलिए मैं आपको थोड़ा सा क्लिप दिखा देता हूँ।
हो गया कैरी सिग्मा की मार के।
ये सारे खत्म होने तक ही टाइम कट जाएगा।
नहीं भाई, हम कभी थकते नहीं।
सुमो लगा है, बड़ा वाला सुमो लगा है।
तो गाइस, जैसा कि इस वीडियो में देखा Carryminati ने इनडायरेक्टली rajat dalal को रोस्ट कर दिया है, तो आप इनके बारे में क्या कुछ कहना चाहोगे आप नीचे कमेंट में जरूर बताना। बात कर ले नेक्स्ट न्यूज़ के बारे में, तो हमारा अगला न्यूज़ आता है वो होता है thara bhai joginder के ऊपर। जी हाँ दोस्तों, आपको बेसिकली पता होगा elvish yadav के दोस्त फरीदाबाद रॉकर्स के चैनल पर एक वीडियो आया था, तो उस पॉडकास्ट में thara bhai joginder ने elvish yadav को काफ़ी ज़्यादा पोक भी किया था। और मैं आपको बता दूं इस वीडियो के क्लिप को ट्रिम करके अपलोड किया गया था। तो इसी चीज़ को लेकर के thara bhai joginder काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हो गए थे और गुस्सा होकर एक रिप्लाई भी दिए हैं वो अपनी इंस्टाग्राम स्टोरी में। तो चलिए मैं आपको वो स्टोरी दिखा देता हूँ।
फरीदाबाद रोकर, जो तूने मेरा पॉडकास्ट लिया था ना उसको डिलीट कर दे। अब जो तूने मेरे को ये वाली बात बोली ना कि तूने स्टोरी डिलीट किया है, तेरे पास फोन आ गया होगा। अबे मैं तुम लोगों से डरूंगा क्या? अबे तुम लोग elvish की चेलागिरी करते हो, वहां पर जाके बैग उठाते हो। जोगिंदर नहीं करता, और ना मेरे को elvish से डर लगता और ना मेरे को तेरे से डर लगता। अगर तेरे अंदर हिम्मत है ना, आमने सामने बैठ के पॉडकास्ट कर, फिर मैं तेरे को मानूंगा तू बहुत बड़ा कलाकार है। अबे बड़बड़ाने से आदमी बदमाश नहीं बन जाता, पावर होनी चाहिए जो तुम लोगों के अंदर नहीं है। क्या उखाड़ लिया जोगिंदर का तुम लोगों ने, बताओ। elvish को सपोर्ट किया था जिस टाइम इसको सपोर्ट की जरूरत थी। तुम लोग अपनी बताओ ना, तुम लोग कहाँ थे जिस टाइम elvish थाने के अंदर गया था, जेल के अंदर बंद था? तुम्हारे पूरे ग्रुप की स्टोरी नहीं आई थी, जोगिंदर ने वीडियो बना के डाली थी। उसके बाद तुम लोगों ने वीडियो बनानी शुरू की थी सोशल मीडिया के अंदर, जब तक तुम छुप गए थे एक बिल के अंदर। और आज तुम elvish भाई elvish भाई कर रहे हो। अबे झाटू elvish yadav जोगिंदर के सामने, समझ गया? आजा देख लूंगा कितनी पावर है तुम्हारे अंदर। पॉडकास्ट दोबारा दूंगा तेरे को, कान खोल के सुन ले। और आमने सामने रोस्टिंग करना अगर हिम्मत है तो। जोगिंदर से मुलाकात करने के लिए टाइम मांगती है पब्लिक, फिर भी जोगिंदर नहीं मिलता सस्ते में, समझ गया? तेरे पास आ गया, बहुत बड़ी गलती हो गई ना मेरी। तू मिल मेरे को एक बार, तेरे को मैं पॉडकास्ट में बता दूं, जो तूने पॉडकास्ट डिलीट किया है ना, मैं बताऊंगा पब्लिक को सच्चाई क्या है।
तो गाइस, जैसे कि आपने देखा इस वीडियो में thara bhai joginder बोल रहे थे कि मैं elvish yadav की दादागिरी नहीं करता हूं, तुम लोग करते हो और मैं किसी से डरता भी नहीं हूं। अगर असल में पॉडकास्ट तुम लोगों को लेना है तो सामने से बैठ के तुम लोग मेरे से बात कर सकते हो। तो इनके बारे में आप क्या कुछ कहना चाहोगे, आप अपना राय नीचे कॉमेंट सेक्शन में जरूर देना। बढ़ते हैं नेक्स्ट न्यूज की तरफ। तो हमारा नेक्स्ट न्यूज आता है abhiandniyu और dhruv rathee के बारे में। तो गाइज, मैंने अपनी पिछले वाली वीडियो में जैसे कि बताया ही था abhiandniyu और dhruv rathee के बीच क्या कुछ हुआ था। अगर वो आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो जाकर मेरे चैनल पर देख सकते हो। मैं आपको बता दूं abhiandniyu जो भी रिप्लाई देते थे तो dhruv rathee के फैंस उनको काफी ज्यादा हेट कर रहे थे और dhruv rathee का ऑडियंस बोल रहे थे कि आप कॉम्पिटिटर हो, आप dhruv rathee को पसंद नहीं करते हो, इसीलिए आप ऐसा कर रहे हो।
और बहुत सारे लोग abhiandniyu को बीजेपी का दलाल भी कहते हैं। और दोस्तों मैं आपको बता दूं, ध्रुव राठी ने अपने वीडियो में भी बहुत बार abhiandniyu को रोस्ट कर दिया है। तो गाइस फाइनली abhiandniyu ने अपने रिसेंट के वीडियो में ध्रुव राठी को रोस्ट कर दिया है। तो चलिए मैं आपको छोटा सा क्लिप दिखा देता हूँ।
सारे मोदी की चरण वंदना करने वाले गोदी यूट्यूबर्स को यह अवार्ड दिया गया।
कि एक परसेंट एनर्जी से अगर हम बात कर पाए तो फिर हम उस मैसेज को।
Thank you thank you दोस्त।
मैंने बहुत याद करने की कोशिश की कि मैंने मोदी जी की चरण वंदना कब की, पूरे क्लिप में कहीं दिख नहीं रही है। हो सकता है इतने सालों के लिए देश के बाहर रहने की वजह से आपको चरण वंदना इस शब्द का मीनिंग याद ना हो, तो चलिए आपको याद दिलाते हैं। चरण वंदना इसे कहते हैं जब किसी के पैर छुए जाते हैं। जब भी मैं मेरी दादी से आशीर्वाद चाहता हूं तब मैं उनकी चरण वंदना करता हूं। ये मेरे संस्कार हैं। मुझे बचपन से सिखाया गया है कि इससे हमारा ईगो कंट्रोल में रहता है और इससे हम छोटे नहीं होते। और इसी वजह से मैं मेरे परिवारजनों, किसी गुरु या फिर किसी भी बड़े के पैर छूने से नहीं कतराता। अवार्ड तो हमें दिल्ली के एजुकेशन मिनिस्टर ने भी दिया है, क्या हमने उनकी भी चरण वंदना की थी? लेकिन नेशनल क्रिएटर्स अवार्ड के दिन जब हम मोदी जी से मिले तब मैंने उनकी चरण वंदना नहीं की। हो सकता है कि आपके स्क्रिप्ट राइटर ने गलती की होगी या फिर एडिटर ने बाय मिस्टेक हमारी क्लिप यूज की होगी, क्योंकि मैंने बहुत ढूंढने की कोशिश की लेकिन ये चरण वंदना वाली क्लिप कहीं मुझे मिली नहीं। सो डियर ध्रुव राठी, अगर आपके पास ये चरण वंदना की एक्सक्लूसिव क्लिप है तो प्लीज मुझे फॉरवर्ड कर दीजिए। इनफैक्ट आपके सारे फॉलोअर्स को भी फॉरवर्ड कर दीजिए, वही फॉलोअर्स जिन्होंने अब तक कमेंट्स में गालियां देना स्टार्ट कर ही दिया होगा। हाँ, अगर नहीं है तो पब्लिकली सॉरी कह दीजिए। हो सकता है इससे आपका ईगो थोड़ा कंट्रोल में आ जाए।
तो गाइस अगले न्यूज़ की तरफ हम बात कर ले तो अगला न्यूज़ आता है bigg boss ott season 3 के बारे में। जी हाँ दोस्तों, मैं आपको बता दूं bigg boss ott season 3 announce हो चुका है। और दोस्तों एक और चीज़ मैं आपको बता दूं, इसमें सलमान खान होस्ट नहीं करेंगे। इस बार इसमें होस्ट करने के लिए अनिल कपूर आएंगे। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप इस फोटो में देख पा रहे होंगे। तो गाइस सलमान खान के बाद अनिल कपूर को सीजन 3 में आप बिग बॉस के घर में देखना चाहते हो या नहीं चाहते हो, आप अपना राय नीचे कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताना। और आज की इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं अगले नए वीडियो में किसी खास नए न्यूज़ के साथ। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।